जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं दोस्तों आप सब लोग एकदम अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग Quadro channel लगाएंगे, वो भी फुल डिटेल के साथ। जो भी जानकारी दोस्तों आपको डिटेल में मिलेगी, बस आपको करना क्या है, वीडियो पूरा और लास्ट तक ध्यान से देखना है, कोई बात आपको स्किप नहीं करना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमने एक drawer में Quadro channel चलाया हुआ है। अब यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे देखेंगे ये इसका बॉक्स है, इसके अंदर ये आया हुआ है। ये इसका अगर वेट की अगर हम बात करते हैं फोर्टी के जी का है और ये फोर फिफ्टी एम एम का इसका लेंथ है दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों hafele कंपनी का आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। फटाफट से इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो इसके अंदर आपको दो चैनल देखने को मिल जाता है। ये जो एक लेफ्ट साइड रहता है और एक राइट साइड लगता है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे दो चैनल इसका दिया हुआ रहता है। इसको रख देते हैं दोस्तों साइड में। और यहाँ पे हमें एक पैकेट मिलता है, इसके अंदर आपको जो लॉकर होता है वो देखने को मिल जाता है। बाकी ये इसका यूजर मैनुअल है जिसको आप देख के लगा सकते हैं। बाकी यहाँ पे अगर मैं दिखाना चाहूँगा आपको नज़दीक से, तो यहाँ पे इसका जो लेंथ है कितना कितना डीप का आता है ये यहाँ पे मेंशन हुआ है। बाकी इसको भी देख के आप लगा सकते हैं, लेकिन मैं इस वीडियो में दोस्तों आपको आसान भाषा में आपको बताऊँगा किस तरह से इसको लगाना चाहिए। इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। बाकी दोस्तों अब यहाँ पे लगाना शुरू करेंगे तो सामने की तरफ से इसको तीन सूत अंदर मार्किंग करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तीन सूत हमने मार्किंग किया है। हाइट की अगर हम बात करते हैं यहाँ पे साढ़े छः इंच का मार्किंग करेंगे। यहाँ पे जैसे आपको कितना करना है, आगे मैं वीडियो आप पूरा देखेंगे आपको आइडिया लग जाएगा किस तरह से करना है। तो यहाँ पे मैं साढ़े छः छः इंच का दोनों तरफ मार्किंग होगा, फिर पीछे से इसको मेजरमेंट कर लूँगा कितना है, और सेम मेजरमेंट यहाँ पे राइट साइड में हम मार्किंग कर देंगे, क्योंकि ये वाला जो पार्टिया थोड़ा सामने से हमारा बीस एम ज़्यादा है। और बाकी यहाँ पे हाइट में भी हम इसको साढ़े छः साढ़े छः इंच का मार्किंग कर देंगे। तो ये हमारा मार्किंग दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। अब सेम मार्किंग पे हम क्या करेंगे, एक सत्रह नंबर पॉइंट से खीला लेंगे और उस पर इस तरह से फंसा देंगे। उस पर होगा ये जो हमारा चैनल रहेगा इसके ऊपर रख के और हम फिटिंग कर देंगे, तो हमको मतलब ऊपर नीचे देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे हमने खीले को लगा दिया है। अब हम चैनल को उसके जगह पे रखेंगे, जैसे कि हमने मार्किंग किया था उसी जगह पे रख के, और हमने इसमें दो स्क्रू लगा के इसको फिक्सिंग कर देंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हमारा दो स्क्रू लगा के फिक्सिंग हो चुका है। अब हम लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड कर रख के और इसको भी स्क्रू लगा के इसको फिटिंग कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों लगभग दो हमारा दोनों जो चैनल है वो फिटिंग हो चुका है। और यहाँ पे देखेंगे मूवमेंट भी अच्छी तरीके से कर रहा है। अब इसका दोस्तों ये लॉकर है, ये आप देखेंगे यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा नज़दीक से। तो यहाँ पे देखेंगे इसमें आपको राइट साइड देखने को मिल जाता है, आर लिखा हुआ है यानी कि राइट साइड लगेगा, और एल लिखा हुआ है तो ये लेफ्ट साइड लगेगा। तो यहाँ पे एक चीज़ अब मैं दिखाना चाहूँगा, ये इसका लॉकर है जो इसमें लॉक होता है जिस जिससे, और ये मैं यहाँ अगर ध्यान से इसको देखेंगे तो अगर मैं इसको मतलब ये यहाँ पे देखेंगे ये जो है ना ये इसमें इस तरह से फंसता है, ये जो चैनल है ना दोस्तों ये इसमें इस तरह से फंसता है तो ये लॉक हो जाता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इसमें इसको यहाँ पे फंसाना मतलब फंसता है तो ये बाहर नहीं निकलता है। और ये जो गड्ढा है दोस्तों जो मैंने लॉकिंग का बताया वो वहाँ पे फंस जाता है कुछ इस तरह से। तो इसी तरह से दोस्तों देखेंगे यहाँ पे जो हमने फंसाया हुआ था, जैसे मैंने अभी भी आपको बताया, तो यहाँ पे अगर ध्यान से देखेंगे तो जो चैनल है वो इसके अंदर अच्छी तरीके से फंसा हुआ है, यानी कि ये लॉक हो चुका है। बस इसी तरह से दोस्तों दूसरे मतलब जो दूसरे तरफ का भी लेफ्ट साइड का है उसको भी मैं लगा देता हूँ यहाँ पे। और लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कुछ इस तरह से मूवमेंट करता हुआ करता है। और पीछे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पे एक छोटा सा हुक दिया हुआ है। तो इसका क्या क्या काम है दोस्तों, आगे वीडियो में आप देखिए।
दोस्तों अभी अभी आपने जो देखा जो जो हमारा चैनल होता है पीछे की तरफ आपने देखा होगा, पीछे तरफ कुछ इस तरह से कुंडी कैसे बना हुआ होता है। तो उसका दोस्तों जो हमने होल किया उसका वीडियो मिस हो गया, हम बना नहीं पाए क्योंकि वीडियो के लिए रखे थे लेकिन वीडियो शूट नहीं हो पाया किसी कारणवश। तो मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकल बताता हूँ। ये मेरे पास drawer है, इसको आपको क्या करना है, ये जो पीछे वाला एरिया है ये आपको देखेंगे यहाँ पे एकदम प्लेन है, तो इसको आपको करना क्या है, जो ऐसा कुंडी जैसा है ना पीछे की तरफ वाला, उसमें आपको फेविकोल लगाना है। जो पॉइंट रहता है उसमें आपको फेविकोल लगाना है। फेविकोल लगाने के बाद जो भी आपका जगह रहेगा ना, इसमें इस तरह से डाल लेना है। और डालने के बाद जब अंदर डालेंगे तो यहाँ पे पीछे की तरफ आपको दो मार्किंग देखने को मिल जाएगा। अब वो मार्किंग क्या कहना है दोस्तों, आपको दोनों तरफ का जो जगह है ना उसको आपको इक्वल बराबर रख के आपको फाइव एमएम बीट से होल लगा देना है। जब यहाँ पे फाइव एमएम बीट से होल लगा देंगे तो जो कुंडी है पीछे वाला वो इसके अंदर जाके अच्छी तरीके से बैठ जाएगा और पीछे से जो drawer है वो ऊपर भी नहीं उठेगा और बाहर भी नहीं निकलेगा। तो इस हिसाब से दोस्तों जो पीछे वाला फिटिंग है वो आप इस तरह से कर सकते हैं। बाकी आगे वीडियो देखिए, आपको पूरी जानकारी मिलेगी।
अब इतना काम करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो drawer है इसके अंदर इसमें डाल लेना है। आपको डालने के बाद क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँ पीछे का जो हमारा होल हमने बताया आपको अभी अभी वो फिक्स हो चुका है। और दोनों तरफ साइड में आप देखेंगे यहाँ पे हमारा जो drawer है नीचे से थोड़ा थोड़ा बड़ा है। आप चाहें तो मतलब प्लेन भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोनों तरफ का साइड का आपको जो गैप है वो बराबर मतलब मेंटेन कर लेना है। आपका दोनों तरफ का जो गैप है वो बराबर रख लेना है, मतलब कम ज़्यादा नहीं रखना है। रखने के बाद इस तरह से आपको मार्किंग कर लेना है। इसमें एक चीज़ बताना चाहूँगा, मार्किंग यहाँ पर मार्किंग करने मैं इसको निकाल देता हूँ। इसका जो drawer है जो मतलब डीप का आपने लिया है उसी हिसाब से आपको drawer बनाना है। यहाँ पे देखेंगे ये मार्किंग हो चुका है। अब इसको प्रेस करेंगे तो ये आसानी से इसमें से निकल जाएगा। बाकी इसको इसके जगह पे रख देंगे यहाँ पे और दोनों को रख देता हूँ और उसके बाद इसको फिटिंग करेंगे। इसकी जैसे मैंने बताया ना आपको जितना डीप है उतना ही डीप का आपको इसको बनाना रहता है। तो यहाँ पे मैंने एक स्क्रू पीछे तरफ लगा दिया। अब आगे की तरफ क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे एक छोटा सा स्क्रू दिया हुआ है, इसको अगर ओपन करेंगे तो ये इस तरह से खुल जाता है। इसमें आप देखेंगे तीन चार स्क्रू फिक्सिंग करने के लिए दिया हुआ है। और एक चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, बैक में यहाँ पे स्क्रू फिक्सिंग हो रहा है तो आप कोशिश ये कीजिए कि आपका स्क्रू मतलब बैक के हिसाब से रहे, ताकि स्क्रू आपका पार ना हो पाए, नहीं तो जो आपका काम है वो ख़राब हो जाएगा, बाहर की तरफ से अंदर की तरफ से दिखने लगेगा। तो दोस्तों सेम तरीके से यहाँ पे देखेंगे दोनों ब्रैकेट को फिक्सिंग कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बताइए कि ये जो फिटिंग है आपने कितने दिन पहले लगाया हुआ था, ताकि मुझे भी मालूम चल सके कि मेरे जो कारपेंटर भाई हैं मतलब इसको कितने दिन पहले से लगाते चले आ रहे हैं। बाकी यहाँ पे देखेंगे इसको अगर मतलब इधर उधर फिराते हैं तो ये जो drawer का मत्था है आगे पीछे करता है। और बाकी यहाँ पे अगर इसको देखेंगे यहाँ पे तो इसको अगर मैं इस तरह से घुमाता हूँ तो ये वाला है जो लेफ्ट साइड और राइट साइड की तरफ जाता है, यानी कि जब आप फेसिया फिटिंग करेंगे तो आपको एडजस्ट करने के लिए काम आएगा। जैसे अपन टेंडम बॉक्स में लगाते हैं सेम इसी तरह से इसका भी प्रोसेस है, बस दोनों में आपको सेम प्रोसेस पे मतलब काम करता है। इसको भी मतलब घुमाएंगे तो ये लेफ्ट साइड राइट साइड की तरफ जाएगा और दूसरे वाले को घुमाएंगे इसको तो मतलब जो फेसिया है वो अंदर और बाहर की तरफ जाएगा। तो कुछ ऐसा दोस्तों इसका फिटिंग है। बाकी इसको इसमें इसके अंदर डाल के और इस तरह से इसको प्रेस करेंगे। यहाँ पे मैं आपको नज़दीक से दिखाई दे रहा हूँ, अगर इस तरह से प्रेस करेंगे तो इसमें अच्छी तरीके से जाके बैठ जाता है। बाकी ये निकलता नहीं है। यहाँ पे देखेंगे अच्छी तरीके से बैठ जाता है। और यहाँ पे मैं दोबारा दिखा देता रहा हूँ आपको दूसरे तरफ का, तो इसको भी देखेंगे इस तरह से अच्छी तरीके से ये बैठ जाता है। और बाकी यहाँ पे जैसे मैंने बताया था जो लॉक वाला है वहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इसमें लॉक हो गया है और ये अच्छी तरीके से काम भी कर रहा है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मतलब अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। बाकी जो drawer का हाइट आपको किस तरह से बनाना है तो यहाँ पे आप टेप का मेजरमेंट देख पा रहे होंगे। जो हमारा नीचे का जो तल है वो साढ़े पाँच इंच है, यानी कि हमने साढ़े छः इंच जगह लगाया हुआ था। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इसका जो हाइट है। बाकी दोस्तों हमारे ये जो drawer है दोनों अच्छी तरीके से कम्प्लीटली चल चुका है और यहाँ पे देखेंगे हमने फेसिया भी फिटिंग कर लिया है। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि इसका जो drawer है उसका साइज़ कैसे निकालना है। तो यहाँ पे मैं आपको पहले निकालना बता देता हूँ। तो यहाँ पे दोनों को इस तरह से प्रेस करेंगे तो जो drawer है इसमें से निकल जाएगा और वापस इसमें इस तरह से डाल के प्रेस करेंगे तो इसमें अच्छी तरीके से बैठ जाएगा। अब देखेंगे दोस्तों हमारा drawer का मेजरमेंट है वो कैसे मतलब बनाए मतलब बनता है। इसका डीप देखेंगे यहाँ पे 450 हमने बनाया, थोड़ा सा दो तीन एमएम ज़्यादा है तो इसके लिए सामने से जगह हमारा बच गया।
बाकी दोस्तों आपको एक चीज बताना चाहूंगा, जैसे आपको drawer कितना साइज का बनाना है, यहाँ ये जो जगह है यहाँ पे देखेंगे जो जगह, इसके जगह के हिसाब से आपको जो drawer है वो हाफ इंच छोटा बनाना है। इधर से भी सिक्स एमएम, इधर से भी सिक्स एमएम लूज रहेगा तो आराम से जो चैनल है वो आराम से चल जाएगा। बाकी दोस्तों हाइट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको जो चैनल का जो जगह लेता है ना वो एक इंच का लेता है। तो आप जैसे आपने देखा होगा वीडियो में, यहाँ पे जो जो हमारा drawer बनाने का स्टाइल है, यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा सा ये बाहर निकला हुआ है। अगर आप drawer को प्लेन बनाते हैं तो यहाँ से जो चैनल का जगह रहेगा वो एक इंच ले लेगा। और आपको क्या करना है, नीचे की तरफ भी कम से कम तीन सूत मतलब एक्स्ट्रा रखना है फ्री जाने के लिए, और ऊपर भी आप तीन सूत एक्स्ट्रा रख सकते हैं। तो उसके हिसाब से आप क्या कर सकते हैं, जो अपने चैनल का जगह होता है वो आप एक इंच छह सूत यानी कि पौने दो इंच आप जगह को रख सकते हैं। उस हिसाब से आप हाइट जो है वो मेजरमेंट करके आप बना सकते हैं। आई होप दोस्तों मेरे द्वारा दी दी गई जानकारी आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। दोस्तों मैं आपको बार बार बोलता रहता हूं कि जो भी मैं वीडियो बनाता हूं उसको टाइम निकाल के थोड़ा सा लंबा होता है, क्योंकि जो मैं डिटेल देने की कोशिश करता हूं उसमें क्या होता है टाइमिंग जो है वो बढ़ जाता है। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिए और आपको हर चीज़ आपको डेफिनेटली मैं गारंटी के साथ कहता हूँ समझ में आएगा। फिर भी अगर आपके मन में कुछ भी डाउट रह गया हो तो नीचे comment बॉक्स में comment कर दीजिए, मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। और एक चीज़ आप बताना चाहूंगा दोस्तों कि आप लोगों को अगर किसी और टॉपिक में वीडियो चाहिए उसका भी मतलब comment कर दीजिए नीचे, मैं उस टॉपिक वीडियो जरूर लाऊंगा। दोस्तों मेरा ये वीडियो, मेरा ही जानकारी आपको कैसा लगा नीचे comment करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए और कारपेंटर के साथ शेयर कीजिए। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।